नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. हमारे हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे के अलावे एक और पौधा है जिसको हम शमी का पौधा कहते हैं, और ये शमी का पौधा तुलसी के पौधे के तरह ही पूजनीय है। अब शमी का पौधा अगर हम शास्त्र की माने तो इसका विशेष महत्व है, क्योंकि इसको घर में लगाना अच्छा माना जाता है और शमी का पौधा भगवान Shiv का सबसे प्रिय पौधा है। वैसे तो भगवान Shiv पर जल अर्पित करते समय अगर जल में शमी का पौधा का पत्ता या पुष्प डालकर फिर अर्पित करें तो Shiv जी शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। शमी के पौधे को घर में लगाने के फायदे तो हैं ही, और साथ ही नकारात्मक ऊर्जाओं से यह पौधा बचाता भी है। घर में सुख शांति बनी रहती है। तो शमी के पौधे के लगाने के फायदे क्या हैं, लगाते समय किन बातों का ध्यान रखें, चलिए जानते हैं। देखिए, सबसे पहली बात, मान्यता है कि शमी के पौधे को घर में लगाने से बरकत आती है और घर में कभी पैसों की कमी नहीं होती। और शमी के पौधे को घर में लगाने से सभी दुख दूर हो जाते हैं, सुख बढ़ता है। यह भी कहा जाता है कि शमी का पौधा अगर घर में लगाएं तो वास्तु दोष भी दूर हो जाता है और घर की सब बाधाएं समाप्त हो जाती है। लेकिन अगर हम हिंदू मान्यताओं की माने तो शमी के पौधे को घर में लगाने से विवाह में आ रही बाधाएं भी दूर होती है। अगर आपके घर में किसी के ऊपर साढ़े साती या shanidev की डैया चल रही है तो shanidev का पौधा, जो ये शमी का पौधा लगा दें तो राहत मिलती है, परेशानी कम होती है, shani की साढ़े साती ढैया की मुश्किलें कम होती है। लेकिन ये पौधा कब लगाएंगे? देखिए, शनिवार का दिन सबसे शुभ होता है शमी का पौधा लगाने के लिए। वैसे आप दशहरे के दिन भी शमी का पौधा लगा सकते हैं बिना मुहूर्त देखे। बस ये आपको ध्यान रखना है कि शमी का पौधा भूल कर भी घर के अंदर मत लगाइए। आप चाहें तो बालकनी में, गार्डन में, घर के मुख्य दरवाजे पर लगा सकते हैं। तो घर के मुख्य दरवाजे पर शमी का पौधा लगाना सबसे शुभ माना जाता है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि घर से बाहर जाते समय ये पौधा आपके दाहिने तरफ होना चाहिए। याद रखिए, दाहिने तरफ। छत पर शमी का पौधा अगर आप रखना चाहते हैं तो दक्षिण दिशा में रखें और अगर संभव ना हो तो पूरब दिशा में रखें। शमी के पौधे की भी तुलसी की पौधे के तरह ही रोज पूजा करें और धूप दीप दिखाएं तो आपके लिए उत्तम रहेगा। लेकिन शमी के पौधे के कुछ चमत्कारिक लाभ भी हैं, चलिए जानते हैं। देखिए, सबसे पहली बात, तो jyotish में नौ ग्रह हैं और शनि ग्रह को न्यायाधीश माना गया है और कुंडली में जब शनि की स्थिति बिगड़ जाए तो हमारे जीवन पर इसका सीधा असर पड़ता है। अच्छा हो जाए तो हमारा जीवन बेहतर और बिगड़ जाए तो मुश्किलें ज़्यादा। और अगर ये ग्रह किसी व्यक्ति को अशुभ प्रभाव दे शनि ग्रह, तो भाग्य भी साथ नहीं देता और घर में परेशानियां भी बनी रहती है। इसलिए शमी के पौधे के उपाय करने से लाभ मिलता है। तो shanidev जो शनि का जहाँ भी आपके घर के आसपास शिला है, अगर आप शमी का पत्ता shanidev को अर्पित करें तो दोष कम होता है। तो शनिवार के दिन ये प्रयोग कर सकते हैं, कार्यों की बाधाएं भी समाप्त होती है। अगर नहीं है shanidev का मंदिर तो फिर कोई बात नहीं, छोड़ दीजिए। दूसरी बात, अगर घर में आपने शमी का पौधा लगाया है तो उत्तर पूरब दिशा के कोने वगैरह में लगा लें, लेकिन ये पौधा जब भी लगाएं शनिवार या दशहरे के दिन, बिना शुभ मुहूर्त का मत लाइएगा। तीसरी बात, गणेश जी को अगर नियमित रूप से शमी का पत्ता अर्पित करते हैं तो घर परिवार में बरकत बढ़ता है, नौकरी रोजगार की परेशानी दूर होती है। और गणेश जी को अगर आप शमी का पत्ता सिर्फ बुधवार को भी चढ़ाएं, हर बुधवार, जैसे आप दुर्वा घास अर्पित करते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही शमी का थोड़ा सा पत्ता तोड़कर और गणेश जी को अर्पित करें, बहुत प्रिय है गणेश जी को। और जब मान्यता तो ये भी है कि शमी में Shiv जी का वास होता है और इसी वजह से ये पत्ता गणेश जी को आप चढ़ाते हैं। और शमी पत्र चढ़ाने से बुद्धि तेज होता है, घर की अशांति दूर होती है। चौथी बात, देखिए शमी का पत्ता शिवलिंग पर भी चढ़ा सकते हैं, जल में डालकर एक लोटा जल ले लें, थोड़ा सा पत्ते डाल दें या पुष्प है तो पुष्प डाल दें और ले जाकर शिवलिंग पर नमः शिवाय बोलते हुए अर्पित कर दें। आपके कुंडली के सारे ग्रह दोष समाप्त हो जाएंगे। ये प्रयोग आप रोज भी कर सकते हैं, नहीं तो हर सोमवार को ये प्रयोग कर लें तो मुश्किलें दूर होंगी, जीवन की जो परेशानियां हैं वो समाप्त होगी। अगर जीवन में धन का अभाव बहुत है, घोर से घोर दरिद्रता छाई हुई है, खूब मेहनत करने के बाद भी धन आ ही नहीं रहा, बच ही नहीं रहा, तब आप किसी भी शनिवार के दिन एक शमी का पौधा खरीद कर घर लाएं। अब इस पौधे को जैसा हमने कहा छत पे किधर रखना है या फिर आंगन में आप घर से बाहर रखिएगा। अब रोज सुबह स्नान वगैरह करके गमले में आप क्या करेंगे, जो पौधा है लगा लीजिए पहले अपने घर में, जहाँ भी आप लगाना चाहते हैं। अब पहला दिन आप एक छोटा सा काम करें, शमी के पौधे की जड़ में पूजा की एक सुपारी और एक सिक्का जड़ की मिट्टी में कोड़कर अपने मन की समस्या यानी कि धन की प्राप्ति की प्रार्थना करके गाड़ दें। और इसके बाद एक लोटा जल या गंगा जल है तो अर्पित करें और पौधे में नियमित रूप से जल अर्पित करें और शाम के वक्त एक दिया जलाइएगा। आप देखिएगा धन की मुश्किलें दूर हो जाएगी। दूसरा, कभी-कभी क्या होता है ना कि आप चाहते हैं कि घर में बीमारियां आए ही ना, अगर कोई बीमार है तो जल्दी ठीक हो जाए, तब एक छोटा सा काम करें।
आप शनिवार के दिन शमी के पौधे के गमले में, जहाँ भी आपका शमी का पौधा है, आप वहाँ पर एक छोटा सा पत्थर का शिवलिंग स्थापित कर दें। छोटा सा आप कोई भी शिवलिंग स्थापित कर सकते हैं और शिवलिंग पर नियमित रूप से थोड़ा सा दूध, दो चार बूंद दूध डाला करें। इस विधि से अगर आप पूजा करेंगे और महामृत्युंजय का मंत्र का जप करेंगे तो परिवार में रोग शोक दुख आएंगे ही नहीं, अगर हैं तो वो चले जाएंगे। और महामृत्युंजय मंत्र तो आपको पता है, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्युर्मुच्य मामृतात्। तो आप ये कर सकते हैं। अगर आपके घर में कोई बच्चे हैं, विवाह नहीं हो पा रहा है, जन्म कुंडली में शनि दूषित है, किसी भी शनिवार के दिन से प्रारंभ करके 45 दिन तक लगातार एक प्रयोग करें। आप नहीं कर पाएंगे जिस दिन, उस दिन आपके बदले में कोई घर का अन्य व्यक्ति कर सकता है। एक तो शमी के पौधे के पास एक दिया जलाना है, दूसरा अपने शीघ्र विवाह के लिए कामना करना है। शनि दोष भी समाप्त होगा, विवाह की अड़चने भी समाप्त होगी। वैसे तो बहुत सारे, जैसे कि हमारे jyotish में ये भी कहा गया है कि जिनका विवाह नहीं हो पा रहा वो सिंदूर से पूजन करें शमी वृक्ष का। अगर कुंडली में कैसा भी दोष हो, साढ़े साती, ढैया जो भी हो, तो ऐसे में आप एक शमी का पौधा अपने घर में जरूर लगाएं और एक लाल कलावा, लाल मौली धागा शमी के पौधे में बांध दें, रात भर बांधे रहने दें शनिवार के दिन, याद रखिए। अगले दिन सुबह मौली धागा खोलकर एक चांदी की डिबिया में या ताबीज में भरकर आप धन के स्थान पे रख लें, या आप ऐसे ही रख सकते हैं, धन की मुश्किलें दूर हो जाएगी। सही दिशा में लगा हुआ शनि का पौधा जीवन में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करवाता है। अगर आपके ऊपर shanidev की साढ़े साती या ढैया चल रही है तो आपको नियमित रूप से शमी के पौधे की देखभाल करना चाहिए, उसमें जल डालना चाहिए, लेकिन जल अभी जैसे बहुत ज़्यादा ज़्यादा नहीं डालना, आपको सिंपल तरीके से डालना है। अब उनके सामने रोज़ शाम में दिया जलाएं और shanidev के पौधे में जो थोड़ा सा अगर काला तिल और काली उड़द अर्पित कर दें उनकी जड़ में, तो साढ़े साती और जो ढैया है उसका दुष्प्रभाव कम हो जाता है, चोट चपेट दुर्घटनाओं से रक्षा होती है, यहाँ तक कि इनके पौधे के दर्शन से दुर्घटनाएं टल जाती है। अगर घर में रखने के लिए उचित स्थान ना हो तो अच्छा होगा आप पास के मंदिर में रखाएं। हर हर महादेव।